क्या आप जानते हैं गर्मियों में सत्तू का ड्रिंक्स कितना फ़ायदेमंद है? बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। स्वाद में बहुत टेस्टी और काफ़ी सारी बीमारियों से निजात भी दिलाता है और बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट ड्रिंक है। तो इसे आप लोग भी ज़रूर बनाएँ और इसका लाभ उठाएँ। ऐसा ड्रिंक बनाने जा रहे हैं जो चने की सत्तू से बनाएँगे और उसके बारे में जानेंगे कि उसको पीने से क्या-क्या फ़ायदे हैं और हमें ये गर्मियों से कैसे निजात दिलाता है। तो चलिए अब बनाना इसको शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है Kanti Easy Kitchen में। आज हम ऐसा ड्रिंक बनाने जा रहे हैं जो गर्मियों से आप लोगों को राहत पहुंचाएगा। मई का महीना चल रहा है और काफ़ी ज़बरदस्त गर्मी पड़ रही है, तो ये ड्रिंक गर्मियों से छुटकारा दिलाएगा। तो चलिए अब इस ड्रिंक को बनाना शुरू करते हैं। इस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले हम डायरेक्ट ग्लास में ही सत्तू को डाल देंगे। सत्तू हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, वरना ये ड्रिंक बहुत पतला बनेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हमें चार चम्मच सत्तू लेने हैं। दोनों ग्लास में हम सत्तू डाल देंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे, ठंडा पानी। अगर आप लोगों के पास सत्तू ना हो तो आप रोस्टेड चने को मिक्सी में ग्राइंड करके उसका सत्तू बना सकते हैं। वैसे तो हर जगह सत्तू बहुत आसानी से मिल जाता है। अब हम इसको लम्स फ्री घोल बनाएंगे। ग्लास में ही डायरेक्ट घोल लेंगे। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा घुल चुका है। ये बिल्कुल लम्स फ्री है, एकदम लम्स नहीं है। तो अब इसमें थोड़ा सा हम और पानी डालेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनका सेवन किसी औषधि से कम नहीं होता है, ख़ास तौर पर गर्मियों में गर्मी से राहत दिलाने के लिए। और आयरन, कैल्शियम, काफ़ी सारे मिनरल्स इसमें प्राप्त हो जाते हैं। और ये पूरी तरह से देसी ड्रिंक है। ये बनाने में बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं खर्च होते हैं। गर्मी से राहत दिलाने के लिए ये ड्रिंक बहुत अच्छा है। और एक एक्सपीरियंस मैं आप लोगों से अपना शेयर करना चाहती हूँ। ये ड्रिंक पीने से महिलाओं के लिए बहुत ही अच्छा है। जिस वक्त मेनोपॉज होता है, यानी पीरियड बंद होता है, उस समय बॉडी में काफ़ी परिवर्तन होता है और हार्मोन्स बनना बंद हो जाता है, जिसके वजह से शरीर में बहुत गर्मी लगती है और भी कई चीज़ों का सामना करना पड़ता है। तो अगर लगातार इसका सेवन करें तो उससे छुटकारा मिल जाता है। मैंने खुद ये प्रयोग करके देखी है, मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम हुई थी और मेरा ठीक हो गया, तो इसलिए मैं ये ड्रिंक शेयर कर रही हूँ। अब इसमें मैं पहले भुना पिसा जीरा डाली थी, अब कटी हुई प्याज, प्याज हरी मिर्च एकदम बारीक काटें, मिर्च का हो सके तो बीज निकाल लें।
अब इसमें हरी मिर्च डालेंगे, अपने स्वाद के अनुसार डालिए। हमने ये काला नमक लिया है, अब इसमें काला नमक डालेंगे। नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें लेमन जूस डालेंगे। डायरेक्ट हम लेमन को ग्लास में ही निचोड़ लेंगे। एक कटी हुई पुदीने की पत्तियाँ डाल देंगे। आप पुदीने की पत्ती, धनिया की पत्ती, ये सारी चीज़ें गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है और गर्मियों से छुटकारा भी दिलाता है। इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब ये सत्तू का ड्रिंक बन के तैयार है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये हेल्दी और टेस्टी ड्रिंक और बहुत ही अमेजिंग ड्रिंक है। मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड जो लोग नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
ये ड्रिंक मीठा या नमकीन बनाया जा सकता है। तो आज मैंने नमकीन ड्रिंक बनाई है।